ऑस्ट्रेलिया दौरे पर जीत का दम भर रही टीम इंडिया वनडे सीरीज के पहले दो मैचों में करारी हार के बाद बैक फुट पर आ चुकी है। इस शर्मनाक हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान समेत कोच रवि शास्त्री को हटाने तक की मांग उठ रही है। दरअसल माना जा रहा है कि विराट कोहली और रवि शास्त्री के इशारे पर ही रोहित शर्मा को वनडे और टी सीरीज़ से बाहर किया गया है, जिसका खामियाजा टीम इंडिया भुगत रही है। जबकि इससे पहले न्यूजीलैंड दौरे पर हम देख चुके हैं कि लगभग हार चुके मैच में कई बार हिटमैन रोहित शर्मा अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर जीत दिला चुके हैं। इसके बावजूद ऐसे धाकड़ बल्लेबाज को टीम से बाहर करना समझ से परे है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो अभी तक खेले दोनों मैचों में अगर स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा होते तो अकेले दम पर टीम इंडिया को जीत दिला सकते थे। इसके अलावा आईपीएल 2020 के दौरान शानदार बल्लेबाजी करने वाले दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन को प्लेइंग इलेवन में न रखना भी टीम इंडिया पर भारी पड़ा। वनडे सीरीज़ के तीसरे और आखिरी मैच में कल यानी 2 दिसंबर को टीम इंडिया साख बचाने के इरादे से मैदान पर उतरेगी। हालाँकि देखा जाए तो भारत के पास कई ऐसे बल्लेबाज हैं जो अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। तीसरे वनडे में टीम इंडिया के दूसरे महेंद्र सिंह धोनी कहे जाने वाले तूफानी विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन का खेलना तय माना जा रहा है। जी हां, आपको बता दें खासतौर पर टी ट्वेंटी और वनडे क्रिकेट में संजू सैमसन बेहद ही घातक बल्लेबाज माने जाते हैं, जो मैदान पर टिक गए तो अकेले दम पर जीत दिला सकते हैं। इसके अलावा भारतीय क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेगी दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज Hardik Pandya पर। जी हां, आपको बता दें टीम इंडिया में Hardik Pandya ही इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जिनकी तूफानी बल्लेबाजी की वजह से ऑस्ट्रेलियाई टीम के लगभग सभी गेंदबाज थर थर कांप रहे हैं। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो पहले दो मैचों में हार से बौखलाए Hardik Pandya तीसरे वनडे में अकेले ही ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के परखच्चे उड़ा देंगे। Hardik Pandya के बारे में यहां तक दावा किया जा रहा है कि मात्र 40 से 50 गेंद की पारी में Hardik Pandya दोहरा शतक लगा सकते हैं।